हेलो दोस्तों, मैं अनुपम शर्मा एक बार फिर आपके सामने केमिस्ट्री के एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हुआ हूं। ये वीडियो की जो सीरीज है ये मुख्यतः प्राचार्य वर्ग 2 प्लेसमेंट अधिकारी और सहायक संचालक पद के लिए जो पीएससी ने एडवर्टीजमेंट किया है उसके लिए बनाई जा रही है। जैसा कि लेक्चर 1 में इससे पहले एक वीडियो जा चुका है, उसमें मैंने परमाणु संरचना के आबहु के सिद्धांत को विस्तृत रूप से समझाया था। अब उसी कड़ी में थोड़ा सा आगे बढ़ के हम परमाणु संरचना में ही एक और टॉपिक को यहां पर डिस्कस करने जा रहे हैं, और वो है हुंड के बहुलकता का नियम। हुंड के बहुलकता का नियम, अगर हम इंग्लिश में बात करें तो ये हुंड्स मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी रूल के नाम से जाना जाता है। तो पहले तो समझे कि ये होता क्या है। हुंड का बहुलकता का नियम क्या बोलता है। हुंड के बहुलकता का नियम यह बोलता है कि यदि किसी परमाणु के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो अगर मान लीजिए किसी ऑर्बिटल में भरे जाते हैं तो वो इस प्रकार से भरे जाएंगे कि पहले एक एक इलेक्ट्रॉन सारे ऑर्बिटल या कक्षक में चला जाएगा और उसके बाद जोड़ा बनना शुरू होगा। अब ये तो मैंने उसकी डेफिनेशन बता दी, या यूं कहिए कि उस साइंटिस्ट का स्टेटमेंट बता दिया। आपको पता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में स्टेटमेंट की <clears throat> उतनी ज्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो फिर इसमें क्या चीज समझने की है और क्या ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे जो आपको ध्यान में रखने हैं। तो हुंड के बहुलकता के नियम पे क्वेश्चंस कैसे बनेंगे उसको देखने के लिए इस कॉन्सेप्ट को बोर्ड पे डिटेल में समझते हैं। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको, जहां पे हम लोग आबहु के सिद्धांत को समझ रहे थे, उसमें हमने आपको बताया था कि आबहु का सिद्धांत यह बोलता था कि किसी भी परमाणु के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बढ़ते हुए ऊर्जा स्तर के आधार पर भरे जाते हैं, और इसके दो अपवाद थे, क्रोमियम और कॉपर, जिसका हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज उस वीडियो को पहले देख लेंगे, तब इस वीडियो को देखने से आपको ज्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि आप वहां पे जुड़ पाएंगे हमारे साथ में। तो अब आगे चलते हैं दोस्तों और हुंड के बहुलकता के नियम को समझते हैं। अगर किसी परमाणु में, मैंने आपको बताया था कि जब किसी भी परमाणु के अंदर क्या क्या मुख्य जो स्टेज होती है वो मैंने बताया था आपको कि सबसे पहले होते हैं शेल, जिसको हम लोग बोलते हैं ऊर्जा स्तर, उसके अंदर होते हैं सब शेल, जिसको हम लोग बोलते हैं उप ऊर्जा स्तर, उसके अंदर होते हैं ऑर्बिटल, और उसके अंदर होता है इलेक्ट्रॉन। ये हमने पिछले वीडियो में देख लिया था। तो शेल, सब शेल, ऑर्बिटल और इलेक्ट्रॉन।
एक्चुअली में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ऑर्बिटल के अंदर होते हैं, हमने ये चीज डिस्कस की थी। इनडायरेक्टली वो सबशेल के अंदर होते हैं और इनडायरेक्टली वो शेल के अंदर होते हैं, पर इलेक्ट्रॉन की जो ओरिजिनल पोजीशन होती है वो ऑर्बिटल के अंदर होती है। और ये चीज हमने आपको बताई थी कि हमारे केमिस्ट्री में मुख्यतः 4 सबशेल होते हैं, S, P, D और F, और इन्हीं सबशेल में फिर ऑर्बिटल्स होते हैं। तो कौन से सबशेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से उस जानकारी को प्राप्त करेंगे और फिर हुंड के बहुलकता के नियम को डिटेल में समझेंगे। तो S, अगर मैं S उपकोशा की बात करूं या सबशेल की बात करूं, जैसा कि मैंने यहां पे मेंशन किया है, तो S सबकोशा में एक ही ऑर्बिटल होता है, एक ही ऑर्बिटल उपस्थित होता है S subshell में। P subshell में हमारे 3 ऑर्बिटल होते हैं, P subshell में 3 ऑर्बिटल होते हैं, D subshell में 5 ऑर्बिटल होते हैं और F subshell में 7 ऑर्बिटल्स होते हैं। ठीक, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। तो बेसिकली आपने अब यहां पे क्या समझा कि सबशेल हमारे पास 4 हैं और उन सबशेलों में नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स इतने हैं, S में 1, P में 3, D में 5 और F में 7 ऑर्बिटल्स हैं। तो ये कहानी अब आपके दिमाग में क्लियर हो गई। पर यहां पे जो हमने इस टाइप से नंबरिंग दे देखी है और दिखाया है, इसमें भी स्प्लिटिंग है, मतलब जो नंबर है, जैसे P में आपने देखा 3 ऑर्बिटल है, तो ये ऑर्बिटल कौन कौन से होते हैं ये हम लोग यहां से जानते हैं, PX, PY और PZ। ये P के 3 ऑर्बिटल होते हैं, ये 3 ऑर्बिटल PX, PY और PZ होते हैं। D में 5 ऑर्बिटल होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं, dxy, dxz, dyz, dx square y square और dz square. ऐसे करके ये 5 ऑर्बिटल्स होते हैं और इसमें ये 3 ऑर्बिटल होते हैं, इसमें ये एक ही होता है S में, और इसमें 7 ऑर्बिटल होते हैं। फिलहाल आपको इस लेवल पे जानकारी नहीं रखनी है कि उसके क्या मतलब ये जो नेम है मतलब किस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, फिर भी मैंने आपको बता दिया कि आपको मोटे मोटे तौर पे ये बेसिकली ये ध्यान रखना है आपको कि नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने होते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं इनको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। अगर मैं बात करूं इनके रिप्रेजेंटेशन की, तो जैसे मैं P की बात कर रहा हूं, चूंकि S में तो एक ही है, वहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। P में हम लोग दिखाएंगे, अगर मैं P subshell की बात करूं पी सबशेल की बात करूं, और पी में मैंने बताया 3 ऑर्बिटल होते हैं, कौन कौन से, px, py और pz, ये 3 हैं। तो इसको मैं रिप्रेजेंट कैसे करता हूं, इसको मैं रिप्रेजेंट करता हूं इस टाइप से बॉक्स बना के। ये रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है। ये रिप्रेजेंट कर रहा है, मैं पी सबशेल को रिप्रेजेंट किया px, py और pz। ये जो बॉक्स बनाए हुए हैं ये एक एक ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट कर रहा है। एक चीज यहां पे और ध्यान रखेंगे कि एक ऑर्बिटल में अधिकतम 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। फिर से सुनिएगा, एक ऑर्बिटल में अधिकतम 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, ठीक। तो 2 से ज्यादा हम नहीं रख पाएंगे। तो ये यहां पे जब हम इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे तो उनकी संख्या कितनी होगी, 2 होगी। हुंड के बहुलकता का नियम यह बोलता है कि किसी भी और उपकोशा में, कोई भी सबशेल में जिसमें एक से अधिक ऑर्बिटल हो, जैसे कि s को मैं छोड़ दिया है ना, क्योंकि s में एक ही ऑर्बिटल है, s से मैं p, d या f में चला जाऊं, ऐसे उपकोशा जिसमें एक से अधिक ऑर्बिटल हैं उसमें इलेक्ट्रॉन की जो फीलिंग होती है, इलेक्ट्रॉन जो भरे जाते हैं वो हुंड के बहुलकता के नियम के आधार पर भरे जाते हैं। और वो भरे कैसे जाते हैं कि पहले एक एक इलेक्ट्रॉन सारे ऑर्बिटल्स में चला जाएगा उस पर्टिकुलर उपकोशा के, और फिर जोड़ा बनना शुरू होगा। मतलब each orbital should be captured by a single electron and then pairing will be started, then after pairing will be started. उसके बाद पेयर बनेंगे। हमने आपको बोला कि 2 इलेक्ट्रॉन रहने, स्टार्टिंग से पेयरिंग नहीं होगी। मतलब कैसे, मैं एग्जांपल से समझाता हूं आपको। जैसे मान लेता हूं मुझे P में मुझे 4 इलेक्ट्रॉन मान लीजिए भरने हैं, ध्यान से देखिएगा, P में मुझे मान लीजिए 4 इलेक्ट्रॉन भरने, P उपकोशा मुझे 4 इलेक्ट्रॉन भरने, तो मैं कैसे भरूंगा, हुंड के नियम के हिसाब से भरूंगा मैं। तो पहला इलेक्ट्रॉन, ये मैं क्रॉस से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ये इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा हूं अभी फिलहाल में, जो क्रॉस लगा के दिखा रहा हूं, ये मेरा पहला इलेक्ट्रॉन हो गया, ये मेरा दूसरा इलेक्ट्रॉन हो गया, ये मेरा तीसरा इलेक्ट्रॉन हो गया, और अब ये चौथा इलेक्ट्रॉन अब यहां आएगा। मतलब जोड़ा तब बनना शुरू होगा जब सारे ऑर्बिटल या सारे कक्षक सिंगल इलेक्ट्रॉन से फिल्ड हो जाएं, या टेक्निकली बोले तो हाफ फिल्ड हो जाए। अगर सारे ऑर्बिटल हाफ फिल्ड हो जाते हैं उसके बाद जोड़ा बनना शुरू होगा। यह बताया था हुंड नामक वैज्ञानिक ने। मतलब अगर मुझे 4 भरना है तो मैं ऐसे नहीं भरूंगा, यहां मैं दिखा रहा हूं, मान लीजिए ये मैंने 2 भरे, ये मैंने 2 भरे, ये तरीका गलत है, it is a wrong method. ये सही मेथड है भरने की। मतलब 4 इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो मुझे पहले एक एक इलेक्ट्रॉन सब में भेजना पड़ेगा, उसके बाद जोड़ा बनाना पड़ेगा, स्टार्टिंग से जोड़ा नहीं बनेगा।
मेरे ख्याल से ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में क्लियर हो रहा होगा। अब ये चीज समझते हैं, दो चीजें यहां पे अब और समझनी है। पहला यह समझना है कि ऐसा क्यों करते हैं या ऐसा क्यों करता है परमाणु। उसका जवाब है अपने स्थायित्व को बढ़ाने के लिए, क्योंकि आधे भरे हुए कक्षक मतलब हाफ फिल्ड ऑर्बिटल और पूरे भरे हुए कक्षक मतलब फुल फिल्ड ऑर्बिटल, ये दोनों स्थायी होते हैं। अकॉर्डिंग टू स्टेबिलिटी बोथ मतलब half filled orbital and full filled orbital they are stable. इसी कारण ये क्या करता है, इस टाइप का बिहेवियर करता है। तो कभी भी क्वेश्चंस पूछता है आपको ऑब्जेक्टिव में और बॉक्स बना के दे देता है इस टाइप से, तो आप क्या करेंगे, आप जितने भी, जैसे मैं डी का बना देता हूं, मान लीजिए मैंने डी का ले लिया है ना, 1 2 3 4 5, मैंने डी ऑर्बिटल ले लिया, मैंने डी सबशेल ले लिया, डी सबशेल में 5 ऑर्बिटल है और मुझे 4 इलेक्ट्रॉन भरने, मान लीजिए यहां भी मुझे 4 इलेक्ट्रॉन भरने, ये मैंने डी सबशेल ले रखा है, तो मैं कैसे भरूंगा, 1 2 3 4, 5 इलेक्ट्रॉन भरने, मान लीजिए मुझे 5 इलेक्ट्रॉन यहां भरने, तो मैं क्या करूंगा, ये हो गया 5, अब यहां तक जाएगा, अब मुझे छठवां इलेक्ट्रॉन भरना है, 6 इलेक्ट्रॉन भरने, अब यहां से जोड़ा बनना शुरू होगा, छठवां इलेक्ट्रॉन यहां आएगा। माने पहले एक एक इलेक्ट्रॉन सारे उपकोशा में चले, सारे ऑर्बिटल्स में चले जाएंगे और फिर जो है वो जोड़ा बनना शुरू होगा। तो ये हुंड के बहुलकता का नियम है, इसको बहुत अच्छे से दिमाग में रखिएगा। हुंड के बहुलकता का नियम बोलता है कि यदि एक से अधिक ऑर्बिटल वाला कोई उपकोशा है, उसमें इलेक्ट्रॉन की जब फिलिंग करेंगे, भरेंगे, तो सारे के सारे जो ऑर्बिटल्स हैं उस उपकोशा के, वो एक एक इलेक्ट्रॉन से पहले भर लिए जाएंगे और फिर जोड़ा बनना शुरू होगा। स्टार्टिंग से जोड़ा नहीं बनेगा, ये चीज दिमाग में रखिए। और ऐसा होता क्यों है, उसका कारण है स्थायित्व को बढ़ाना। अगर आप इसमें 5 इलेक्ट्रॉन को ऐसे भर लेंगे, मान लीजिए 2 2 4 और 1 5, तो इससे ये जो पूरा सिस्टम है वो अनस्टेबल हो जाएगा और इसी कारण ये चीज परमाणु करेगा ही नहीं। तो हर चीज अपने आप को स्थायी बनाने की कोशिश करती है, हर चीज अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करती है नेचर में, तो परमाणु भी यही काम कर रहा है, इस टाइप से अपने आप को बैलेंस कर रहा है। अच्छा, एक चीज और यहां पे समझ ले, ये जो हमने 5 ऑर्बिटल बनाए, जो अभी हमने लिखे थे dxy dxz, D के हमने 5 ही बनाए या पी के हमने जो 3 बनाए, ये एक ही ऊर्जा स्तर पे होते हैं, एक ही एनर्जी लेवल पे होते हैं। जैसे मैं मान लीजिए 3D की बात कर रहा हूं, तो 3D मतलब थर्ड एनर्जी लेवल पे ये सारे के सारे होंगे। तो ऐसे ऑर्बिटल जो एक ही ऊर्जा स्तर पे होते हैं, जैसे कि मैंने अभी दिखाया है, एक ही साथ सबको दिखाया है, ऐसा नहीं दिखाया कि एक बॉक्स मैंने यहां बना दिया तो एक बॉक्स मैंने यहां बना दिया कि एक बॉक्स मैंने यहां बना दिया, ऐसे बनाता तो ये अलग अलग ऊर्जा स्तर पे होते। मैंने सबको एक साथ बनाया हुआ है, ये सारे ऑर्बिटल एक ही ऊर्जा स्तर पे हैं। और जब कभी भी एक से ज्यादा ऑर्बिटल एक ही ऊर्जा स्तर पे होते हैं तो उसे हम लोग डीजनरेटिंग ऑर्बिटल्स कहते हैं। तो ये सारे के सारे डीजनरेटिंग ऑर्बिटल्स हैं। डीजनरेटिंग कहने का मतलब है कि एक ही ऊर्जा स्तर पे उपस्थित होने वाले ऑर्बिटल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, डीजनरेटिंग ऑर्बिटल्स। तो दोस्तों ये पॉइंट भी आपके दिमाग में क्लियर हुआ होगा। तो हुंड के बहुलकता का नियम इलेक्ट्रॉन को भरने में, इसके अलावा दूसरा जो हमने बताया आपको इससे पहले पिछले वाले लेक्चर में हमने जो आपको एक्सप्लेन किया था कि आफबाउ का सिद्धांत, तो आफबाउ और हुंड दोनों ही कहां इस्तेमाल किए जाते हैं, कोई पूछेगा अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में तो आप बताएंगे कि दोनों का इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में या परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन को भरने में किया जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों हुंड के बहुलकता का नियम आपको क्लियर हो गया होगा। और इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने आफबाउ के सिद्धांत को समझा था, जो दोनों ही परमाणु संरचना के अंतर्गत आते हैं। अब परमाणु संरचना में एक चीज आपको और यहां पे ध्यान रखनी है, जो अक्सर क्वेश्चंस पूछता है कि समस्थानिक क्या होते हैं, समभारिक क्या होते हैं, समन्यूट्रॉनिक क्या होते हैं। कुछ ऐसे टर्म भी टर्मिनोलॉजी यूज होती हैं परमाणु संरचना के अंदर, तो वो भी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। तो आते हैं दोस्तों, सबसे पहले लेते हैं हम लोग जो टर्मिनोलॉजी है वो है समस्थानिक, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं आइसोटोप। समस्थानिक क्या होते हैं आइसोटोप? आइसोटोप किसी भी परमाणु के वो पार्ट हैं या वो स्थिति है जिसमें क्या होता है, परमाणु क्रमांक तो समान होता है परंतु परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं। ध्यान दीजिएगा, same atomic number but different atomic masses. हमने पिछले लेक्चर में डिस्क्राइब किया था एटॉमिक नंबर को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, जेड सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, और एटॉमिक मास को हम लोग क्या करते हैं, ए सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमने पिछले लेक्चर में देखा था। तो आइसोटोप, बेसिकली आइसोटोप क्या होता है, अगर मैं शॉर्ट में बिल्कुल आपको ऐसे लिख दूं यहां पे अपने आप को करने के लिए, तो same Z but different A. Atomic number समान होता है, एटॉमिक मास अलग अलग होते हैं। अब एक पॉपुलर एग्जांपल लेके मैं इस चीज को समझाता हूं आपको। देखिए, हमारे केमिस्ट्री में जैसे कोई एक सिंबल है, कोई एक प्रतीक, प्रतीक आप जानते हैं क्या होता है, हर एलिमेंट का एक प्रतीक होता है, एक सिंबल इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आपने आवर्त सारणी में देखा भी होगा। हर के लिए अलग अलग हम लोग इस्तेमाल करते हैं। जैसे बात करूं मैं सोने के लिए, तो सोना जो होता है गोल्ड होता है, उसके लिए हम लोग सिंबल यूज करते हैं AU। चांदी के लिए हो गया तो Ag, है ना। ये सारे हम इस्तेमाल करते हैं धातुओं के लिए, और बहुत सारी अधातुओं के लिए भी हम अलग अलग इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारे जो सिंबल आए हैं, ये तो पहले आपको बता दूं, हालांकि उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, जस्ट आपको ये कहने का मतलब है कि आपकी जनरल नॉलेज के लिए बता दूं कि ये सारे जो सिंबल आ रहे हैं ये सारे के सिंबल ग्रीक वर्ड से हैं, लैटिन भाषा के शब्दों से आए हुए हैं। इसी कारण शायद हमको याद करने में परेशानी होती है क्योंकि वो हमारी मदर टंग नहीं है। जैसे मैं बात करूं, अगर मैं बात करता हूं AU की, है ना, सिंबल हम AU ले रहे हैं, हम हिंदी में बोलते हैं इसको सोना, इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं गोल्ड, पर हम सिंबल यूज कर रहे हैं AU। ऐसा क्यों? क्योंकि इसको लैटिन भाषा में मतलब ग्रीक वर्ड में बोलते हैं ऑरियम। तो ऑरियम का AU, हमने उसका पहले दो अल्फाबेट यूज कर लिए और ये सिंबल बना दिया, तो अब हमको दिक्कत है ये चीज याद रखने। सेम वैसे ही इसके लिए ये हमारा है चांदी, हिंदी में हम बोल रहे हैं चांदी, इंग्लिश में बोल रहे हैं सिल्वर, पर सिंबल यूज कर रहे हैं Ag। तो ये तो कहीं से मैच नहीं किया दोनों से, ना तो हिंदी से ना तो इंग्लिश से, क्योंकि ग्रीक में इसको बोलते हैं अर्जेंटम। तो अर्जेंटम में आपका Ag use कर लिया उसने सिंबल। तो जितने भी यूज हो रहे हैं जो पीरियोडिक टेबल में, आवर्त सारणी में जो भी सिंबल यूज होते हैं वो आपके ग्रीक वर्ड से इंफ्लुएंस है। खैर, अब आते हैं हम लोग यहां पे। हमने आपको बोला कि आइसोटोप वो होता है जिसका परमाणु क्रमांक सेम होता है। अब परमाणु क्रमांक को हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे थे? Z से, और परमाणु भार भिन्न होता है, डिफरेंट ए, हमने सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कर दिया। अब जैसे हम लोग मान लेते हैं कि कोई एक तत्व X है, है ना, तत्व X है, उसका सिंबल अभी नहीं लिया, ले लेंगे बाद में। उसमें परमाणु क्रमांक और परमाणु भार को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? अक्सर जो आपको कंपटीशन में बुकों में मिलेगा या कंपटीशन में पेपर में मिलेगा, ये आप देखे भी होंगे, हम लोग Z को लिखते हैं इसके नीचे बॉटम प्लेस पे और पावर में लिखते हैं A को, मतलब डायगोनली लिखते हैं। या कुछ बुक में इसको ऐसा भी लिखा हुआ देता है Z और A एक ही सेम साइड पे देता है, पर अगर अच्छी बुक देखेंगे, रशियन राइटर्स वगैरह की बुक में देखेंगे तो ये डायगोनली लिखा हुआ रहता है, तो ये ज्यादा ऑथेंटिक है ये भी सही, ऐसा नहीं है कि इसमें कोई गलती है, बहुत बहुत बुक में ये भी मिलेगा आपको, पर ज्यादा ऑथेंटिक ये है कि आप Z और इधर A ऐसा लिखे। ये परमाणु क्रमांक को प्रदर्शित कर रहा है, ये परमाणु भार को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब जैसे एग्जाम्पल हम लोग ले रहे हैं, एक बड़ा पॉपुलर एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं कार्बन का। कार्बन जानते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड का एक चीफ कंपोनेंट है। इसमें मैं कार्बन का परमाणु क्रमांक है 6, मैंने यहां लिखा, जेड का वैल्यू लिखा, और 12 उसका परमाणु भार है। यह सामान्य कार्बन है। इसका समस्थानिक बनेगा, आइसोटोप जो बनेगा वो आपका होगा 6 और 14। यह बन गया उसका आइसोटोप। तो आइसोटोप में क्या चीज बदल रही है अगर आप गौर से देखें तो परमाणु क्रमांक तो समान है, हमने लिखा सेम जेड, पर बदला क्या? परमाणु भार बदल गया, एटॉमिक मास बदल गया। ये देख रहे हैं आपने एटॉमिक मास यहां पे क्या हो जा रहा है, चेंज हो जा रहा है, एक जगह 12 एक जगह 14 है।
अब यहां से क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, देखिए हम जब टॉपिक को डिस्कस करेंगे तो उससे रिलेटेड क्वेश्चनों को भी डिस्कस करते जाएंगे साथ साथ, ताकि आपको ये दिमाग में ये आता जाए कि भाई मैं इसको पढ़ रहा हूं तो इससे क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है, क्या क्या संभावना हो सकती है। देखिए आप इंजीनियरिंग फील्ड से हैं क्योंकि इस एग्जाम के लिए वही बैठेंगे देने के लिए, तो आपकी एनालिटिकल पावर वैसे ही ज्यादा है, क्योंकि इंजीनियर्स जो होते हैं उनकी एनालिटिकल पावर वैसे भी ज्यादा रहती है, उनका ब्रेन का वो पार्ट ज्यादा डेवलप होता है, तो आप बहुत आसानी से इन चीजों को समझ भी जाएंगे और आप इसको यूटिलाइज भी कर पाएंगे। अब जैसे मैं बात करूं, पहला क्वेश्चन ये आ गया आइसोटोप में क्या बदलता है। पहला ऑप्शन दे दिया एटॉमिक नंबर, दूसरा दे दिया एटॉमिक मास, तीसरा दे दिया बोथ, चौथा दे दिया नन ऑफ this. अब आप टिक करें क्या बदलता है, एटॉमिक मास बदलता है, एटॉमिक नंबर नहीं बदलता। फिर अब दूसरा क्वेश्चन इसमें, इसी में पूछा कि फंडामेंटल पार्टिकल के फॉर्म में अगर पूछ लिया, मैंने आपको बताया था पहले कि फंडामेंटल पार्टिकल कौन कौन से होते हैं परमाणु में, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तीन फंडामेंटल पार्टिकल्स होते हैं। अगर मैं यहां पे बात करूं, अगर मैं यहां पे आइसोटोप की बात कर रहा हूं, तो आइसोटोप में क्या क्या चीजें, कौन से फंडामेंटल पार्टिकल यहां पे चेंज हो रहे हैं। तो पहले तो मैं आपको यह बता दूं, मैंने आपको बताया भी था कि जो Z होता है, परमाणु क्रमांक जो होता है वो क्या होता है, प्रोटॉनों की संख्या होती है, और जो A होता है वो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का सम होता है। मतलब मैं फिर से लिख दे रहा हूं यहां पे Z is equal to number of proton, P लिख दिया मैंने शॉर्ट में, और A is equal to है N plus P, मतलब number of neutrons and number of proton. मतलब इलेक्ट्रॉन का फिलहाल यहां पे कोई रोल है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि परमाणु उदासीन है, और उदासीन परमाणु में हमने आपको बताया था कि उदासीन परमाणु की कंडीशन क्या होती है कि वहां P और E जो होता है वो दोनों इक्वल होता है, मतलब प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। तो ये चीज आपको पता है। तो अब इसने पूछा, मान लीजिए एक क्वेश्चन ये बना आपका कि समस्थानिक में कौन सा फंडामेंटल पार्टिकल या मूलभूत कण परिवर्तित हो जाता है। फिर से सुनिएगा क्वेश्चन, बोल ये रहा है कि समस्थानिक में कौन सा मूलभूत कण परिवर्तित हो जाता है, which fundamental particle is change in isotope. अब आपके दिमाग में आएगा कि आइसोटोप को तो मैंने इस तरीके से देखा था, अब उसने घुमा दिया क्वेश्चन को, ठीक है। तो आपकी एनालिटिकल पावर वहां पे इंप्रूव होनी चाहिए, जिसका हम बार बार जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में यही होता है कि एक ही ट्रैक पे आप नहीं चल सकते, क्योंकि वो क्वेश्चन वैसे मिलेंगे ही नहीं ऑब्जेक्टिव में। वो क्या करेगा, क्वेश्चन को ट्विस्ट करेगा उसको एनालाइज करने के लिए, और उसमें होगा क्या कि टाइम टेकिंग होगा। ऐसे क्वेश्चन टाइम टेकिंग होते हैं, और टाइम टेकिंग होने के कारण क्या होता है, बहुत सारे लोग इसको क्विट करते हैं। क्वेश्चन क्या करते हैं, छोड़ते, पढ़ा, अरे यार इसमें टाइम लगेगा, छोड़। पर जिसकी एनालिटिकल पावर अच्छी है वो तुरंत उसको ग्रिप करेगा, और उसको मालूम है, उसने पढ़ते समय ये एनालिसिस की हुई है, तो वो आसानी से इन क्वेश्चनों को हैंडल कर लेगा। तो अब आते हैं उस क्वेश्चन को कैसे हम हैंडल करेंगे। हमने आपको बोला कौन सा फंडामेंटल पार्टिकल बदलेगा। तो अगर हम बोल रहे हैं कि Z same होगा, Z same होने का सीधा मतलब है कि P मेरा सेम होगा, और ए बदल रहा है, ए यहां पे बदल रहा है, ए बदल रहा है मतलब आपका ये चीज बदल रही है, जेड सेम है, ए बदल रहा है। अब चूंकि ए में कौन कौन से फंडामेंटल पार्टिकल हैं, पी और एन से मिलकर बना हुआ है, इसका मतलब है जब जेड सेम है इसका मतलब पी तो सेम ही रहेगा, इसमें भी पी उतना ही रहेगा, इसमें पी उतना ही रहेगा। तो बदला क्या, बदल गया न्यूट्रॉन्स। तो आइसोटोप में एक तो बता दिया same Z but different A, और अगर इसमें और अंदर चले गए तो हम पता लगा देंगे कि डिफरेंट क्या होगा, ए ऑब्लिक एन, कि डिफरेंट एन होंगे। मतलब यहां पे मैं इस वाले के लिए अगर मैं जेड लिखता हूं 6 लिखूंगा, यहां जेड लिखूंगा 6 लिखूंगा, पर यहां पे जब मैं एन लिखूं, सॉरी यहां पे जब मैं ए लिखूंगा तो ए क्या लिखूंगा, ध्यान से देखिएगा, एन प्लस पी है तो यहां पे क्या हो जाएगा 6 प्लस 6, इसके लिए ए, और इसके लिए क्या हो जाएगा आपके लिए एन हो जाएगा यहां पे 8 प्लस 6। तो आपने देखा यहां पे इस एन के बदलने से ये ए बदला है, तो कौन सा मूलभूत कण बदल गया यहां पे, एन बदल गया, किसमें, आइसोटोप में। तो I think आप समझ गए होंगे कि क्या यहां पे चेंजेस हो रहे हैं। तो ये चीज आपके दिमाग में क्लियर हो गई होगी, ऐसा मैं उम्मीद कर रहा हूं। अब चलते हैं दोस्तों थोड़ा और आगे, अब दूसरे और एक कॉन्सेप्ट को समझते हैं। मैंने आइसोटोप का भी डिस्क्राइब किया, अब आते हैं आइसोबार, जिसको हम लोग बोलते हैं समभारिक। ये सारे के सारे ग्रीक वर्ड हैं। आइसो का मतलब होता है सेम और बार का मतलब होता है वेट, सेम वेट। इससे पहले हमने आइसोटोप लिखा था, उसको भी ये ग्रीक वर्ड है, आइसो प्लस टोप। आइसो का मतलब होता है सेम, टोप का मतलब होता है पोजीशन। इसी से बना था ट्रुप, जो मिलिट्री का होता है। बोलते हैं ना कहां पे ट्रुप को डिप्लॉय किया है, डिप्लॉय करना कहां पे रखा है आपने, आपने जो सैनिक की टुकड़ी बनाई है, ट्रुप मतलब होता है सैनिक की टुकड़ी, है ना, the soldiers का जो एक क्राउड होता है वो कितना भी हो सकता है, 50 का 40 का जैसा भी रहता है अलग अलग, तो ट्रुप कहलाता है। तो ट्रुप को आपने कहां पे डिप्लॉय किया हुआ है, तो बोलेगा तो वो टोप मतलब होता है उसकी पोजीशन, पोजीशन कहां पे, तो आइसोटोप मतलब सेम पोजीशन। सेम पोजीशन बोलने का मतलब क्या हुआ आइसोटोप में कि आवर्त सारणी में बदल नहीं रही स्थिति, आवर्त सारणी में स्थिति नहीं बदल रही है। क्यों नहीं बदल रही है? क्योंकि आवर्त सारणी जो है, आधुनिक आवर्त सारणी जिसको हम मोस्ले ने बनाया था 1923 में, आधुनिक आवर्त सारणी परमाणु क्रमांक के ऊपर बेस है, एटॉमिक नंबर के ऊपर बेस है। और आइसोटोप में क्या चीज नहीं बदलती है? आइसोटोप में नहीं बदलता है तो परमाणु क्रमांक नहीं बदलता है। इसी कारण आइसोटोप की स्थिति आवर्त सारणी में नहीं बदलेगी। ध्यान दीजिएगा, आवर्त सारणी में आइसोटोप की स्थिति नहीं बदलती है। नॉर्मल कार्बन हमने देखा और आइसोटोपिक कार्बन जो देखा C14 वाला, अगर हम खोजने जाएंगे आवर्त सारणी में कि भाई C14 कहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा आपको। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि परमाणु क्रमांक क्या है उसका समान है, और आधुनिक आवर्त सारणी परमाणु क्रमांक के ऊपर ही बेस्ड है। अगर परमाणु क्रमांक बदलेगा तो फिर बदल जाएगा उसकी पोजीशन आवर्त सारणी में। तो उम्मीद करता हूं ये चीज समझ में आ गई होगी। अब आते हैं हम लोग आइसोबार, जिसको हम बोलते हैं समभारिक। अब इसमें क्या कंडीशन है? जस्ट उसका रिवर्स है, मतलब उसी का उल्टा, वाइस वर्सा। मतलब क्या बोलेंगे हम यहां पे Z जो रहेगा वो डिफरेंट हो जाएगा और A जो होगा वो सेम हो जाएगा। आइसोटोप में क्या था? Z same था और A different था। यहां पे Z different होगा और A same हो जाएगा। मतलब परमाणु क्रमांक बदलेगा, परमाणु भार नहीं बदलेगा, क्योंकि हमने बोल दिया ना सेम वेट, भार सेम है, आइसोबार, आइसो का मतलब सेम, वेट, बार का मतलब वेट, तो वेट चेंज नहीं हो रहा है। तो अब देखते हैं दोस्तों कैसे वेट का और कैसे कॉन्सेप्ट हो, कोई एग्जांपल लेके समझे हम लोग बिल्कुल समझ सकते हैं। जैसे हमने ले लिया यहां पे C614 है ना कार्बन का, और यहां पे दूसरा जो इसका पेयर ले लिया N714 nitrogen का। तो आपने देखा परमाणु क्रमांक बदल गए हैं, परमाणु क्रमांक के बदलने से सिंबल बदल गए क्योंकि एलिमेंट बदला, तत्व बदला, आवर्त सारणी पोजीशन भी बदले, और परमाणु भार सेम है, ये सेम है। आपने देखा ये चीज बदली आपकी, अब नीचे वाली चीज बदल गई, मतलब जेड बदला, ऊपर वाली चीज अब यहां पे सेम है, जबकि आइसोटोप में उल्टा था, जेड सेम था, ए बदल रहा था। तो अब फिर वही बात कि यहां पे कौन सा फंडामेंटल पार्टिकल बदला होगा, इसका भी जवाब आप यहां पे दे सकते हैं। अगर परमाणु क्रमांक ही चेंज हो गया, यहां पे जेड कितना था, 6 था, यहां पे जेड कितना हो गया, 7 हो गया। अब यहां पे ए जो होगा वो 6 प्लस 8 14। यहां पे अगर देखें जेड जो होगा, सॉरी ए जो होगा वो क्या होगा, 7 प्लस 7, क्योंकि दोनों को 14 करना है, यहां पे 14 आया, यहां पे 14 आया। तो आपने देखा यहां पे क्या हुआ, दोनों फंडामेंटल पार्टिकल बदले, मतलब P भी चेंज हुआ, N भी चेंज हुआ, N और P दोनों ही बदल गए यहां पे। तो अब आप दोनों में डिफरेंस कर पाए आइसोटोप और आइसोबार में। आइसोटोप में केवल न्यूट्रॉन बदल रहे थे, यहां पे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों बदल जाएंगे, both are changed, neutrons and protons. तो मैं समझता हूं कि आपको यह भी पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों थोड़ा और आगे इसी में, और अब देखते हैं तीसरा जो कॉन्सेप्ट है। हमने देखा आइसोटोप, आइसोबार, अब आते हैं आइसोटोन। एक और इसी से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है जो अक्सर हम लोग इस्तेमाल करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम में, जो आपके सिलेबस का पार्ट है, आइसोटोन।
Sorry isotone, isotone, iso का मतलब तो सेम समझ गया आप, टोन का मतलब होता है न्यूट्रॉन्स, न्यूट्रॉन को टोन्स के उससे सिंबल के उससे रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब यहां पे क्या होगा, same number of N, neutron same होंगे। आइसोटोन का मतलब है यहां पे उसने स्टार्टिंग में ही स्पेसिफाइड कर दिया कि सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। अब कोई एग्जांपल, अच्छा इसमें क्या खासियत होगी वो अब पहले देखते हैं, फिर हम एग्जांपल लेते हैं। यहां पे Z भी डिफर करेगा और A भी डिफर करेगा, दोनों डिफर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, आइसोटोप में क्या था, आइसोटोप में Z same था, A differ कर रहा था। आइसोबार में Z differ कर रहा था, A same था। यहां पे दोनों ही डिफर कर रहे हैं। वीडियो को पॉज कर करके देखिएगा अगर कंफ्यूजन होता है तो। मैं बहुत धीरे चल रहा हूं इसी कारण कि हो सकता है कि कंफ्यूजन हो आपको, तो आप बैक करके वीडियो को फिर से आप करके पॉज करके उसको धीरे से समझिएगा कि ये सारे टेक्निकल क्वेश्चन आएंगे, मार्केट में आए हैं क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव पैटर्न में ये देगा, तो चीजों को समझिएगा। आइसोटोन बोला मैंने, पहले तो समझिए आइसोटोन का मतलब क्या है, same number of neutrons, neutrons की संख्या समान होंगी, ऐसे दो परमाणु जिसमें न्यूट्रॉन की संख्या समान होगी, पर वहां पे Z और A दोनों ही डिफर कर जाएगा। कोई एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे हम ले लें कार्बन 6 14 और ऑक्सीजन 8 16, तो क्या चीज डिफर कर गई? आप देख रहे हैं A differ है, Z भी डिफर है, पर क्या चीज सेम है? न्यूट्रॉन्स। अब न्यूट्रॉन्स निकालेंगे कैसे? भाई हमने अभी आपको फॉर्मूला बताया कि A is equal to होता है N plus P, तो अगर हम लोग A minus P कर दें तो is equal to N हो जाएगा ये नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। तो यहां पे वही काम करते हैं हम लोग। सबसे पहले यहां देखते हैं कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने थे आपके पास में, यहां पे नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने थे? 6, क्योंकि एटॉमिक नंबर 6 है तो प्रोटॉन्स की संख्या भी 6 होगी। इसका एटॉमिक नंबर 8 है, इसकी प्रोटॉन की संख्या 8 होगी। और इसका A कितना है, अगर इसका A देखें तो इसका A 14 है, यह है A आपका एटॉमिक नंबर, एटॉमिक मास, और यहां पे आपका A कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा। अब अगर हम लोग N निकालें, यहां से N निकालने का फॉर्मूला है A minus P, तो यहां से A minus P करेंगे तो 14 माइनस 6 कितना आ जाएगा यहां से 8, मतलब न्यूट्रॉनों की संख्या आ गई, N की वैल्यू यहां पे आ गई 8। यहां पे निकालेंगे हम लोग न्यूट्रॉन तो A minus P करेंगे, मतलब A minus P मतलब 16 माइनस 8 is equal to 8, मतलब यहां न्यूट्रॉन की। तो आप देख रहे हैं यहां पे क्या चीज इक्वल हो गई, यहां पे इक्वल हो गए हैं नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो यहां पे फिर क्या चीज डिफर कर रही होगी, number of protons. Proton differ कर रहे हैं क्योंकि इसका Z 8 6 है और इसका 8 है, तो ये सारी चीजें। और एटॉमिक मास भी डिफरेंट है, तो यहां पे Z भी अलग है, A भी अलग है।
एक में जेड सेम था, ए डिफर था, दूसरे में ए सेम था, जेड डिफर था, इसमें दोनों ही डिफर है। तो आप तीनों को बहुत आसानी से अपने दिमाग में रख पाएंगे। ये तो तीनों बहुत पॉपुलर ये हैं, क्या बोलते हैं, टर्मिनोलॉजी है जो अक्सर क्वेश्चन में घुमाएगा। जैसे कि एग्जाम वो क्या करके देगा आपको, आपको ये डेफिनेशन तो कोई पूछेगा नहीं, आपको ये एग्जाम्पल दे देगा ऐसा और पूछेगा इसमें कि ये एग्जाम्पल कौन सी कंडीशन पे एप्लीकेबल हो रहा है। मतलब ये पेयर दे देगा आपको और पूछेगा कि इसमें कौन सा फिनोमिना अप्लाई हो रहा है, क्या वो आइसोटोप है, क्या वो आइसोबार है, क्या वो आइसोटोन है। तो ये सारी चीजें आप यहां पे ध्यान में रखेंगे। तो उम्मीद करता हूं ये सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी और ये सारी चीजों का आप इस्तेमाल करके जो क्वेश्चन है उनको आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो ये मैंने आज जो इस लेक्चर में मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो एक्सप्लेन किया हुंड के बहुलकता का नियम। हुंड के बहुलकता का नियम क्या होता है वो सारी चीजें आपने देखी, और उससे रिलेटेड परमाणु संरचना से रिलेटेड जो चीजें हैं जिसमें कि आपने कुछ टर्मिनोलॉजी देखी, आइसोटोप आइसोबार क्या होते हैं, और आपने जाना कि ऑर्बिटल्स कैसे स्प्लिट करते हैं, ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, एक ऑर्बिटल में अधिकतम 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, और उसके अलावा इन सारी चीजों को आपने डिटेल में समझा। तो आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे और चलेंगे और एटॉमिक स्ट्रक्चर के कुछ और टॉपिक को देखेंगे। धन्यवाद।